तो इस वीडियो में आपको बोलूँगा मैंने कैसे एक वीडियो से 10 के सब्सक्राइब किया वह भी साथ दिन में यानि कि मैंने एक वीडियो फ़र्मिलिश किया और उस पे बहुत सरा रस्पॉंस आया उस पे सिरफ साथ दिन के अंदर 10,000 सब्सक्राइब आए अगर आपके सब्सक्राइबर नहीं हो रहे हैं जो यूटूब का राइटेरियों होता है वो आपको नहीं हो रहा है तो इस यूटा में बता हूंगा एक ऐसा मेठेड एक एक यूनिक मेठ्रिक जो आप अगर अप्लाइब करूग अपनी वीडियो में अपनी चैनल पे तो आप 10 दिन के अंदर 1K 2K 10K सब्सक्राइब कर सकते हो वाज टाइम कर सकते हो और अपनी चैनल में अपनी चैनल में चैनल कर सकते हो तो को करना क्या है मैं आपको दिखाऊंगा आज एक लाइव प्रॉसेस जो आप यूज अगर करोगे तो आपका चैनल जो है वह वान एंट 10% ग्रोव हो ज उसका analytics दिखाऊंगा देख सकती हूँ Most Vivid में यहां से करता हूँ उसके बाद आप देख सकती हूँ यहां पर यह वीडियो है इस पर कितने वीडियो है इस वीडियो ने कितने सब्सक्राइबर यहां से लाए हैं देख सकती हूँ सिरफ एक वीडियो से कितने ज्यादा है अब इसको multiply कर सकति हुम यह daura में अधार मैं relativity करके शरफ एक वीटियो से आया है तो अब आप देख सकते हुँ तो आप मैं आपको बता हो जो मैंने इसमेह त्रम आपए ती आपको करना के है तो देख सकते हो यहाँ से आपको जाना हे था है youtube के अनलिक जो आपके audience क्या देखना चाहती है आपको यहीं पर YouTube खुद बता देता है कि आपको next video कौन से topic पर बनाना है और उस पर कैसा response आपको मिलेगा तो यहां से यह YouTube खुद दिखा देता है research का जो tab यहां पर recently YouTube ने लांच किया था यह काफी useful tab था इससे आपको काफी सारे features मिलेंगे और काफी फाइदा इससे आपको मिलेगा बस आपको करना क्या होता है यहां से जो आपने वीडियो मनाया है उसका title उपर सर्च करना है जैसे मैं यहां पर कोई title सर्च करूंगा देख सकते हो उसके बाद यहां से आपको सारे tags मिल जाएंगे सारे keywords मिल जाएंगे और title भी मिलेगा कि आपको वीडियो में कौन सा title रखना है नीचे same वीडियो आपको मिलेंगे और challenge मिलेंगे जिन जिन चैनल ने वाला वीडियो अपलोड किया होगा हो नीचे suggestion में show हो जाएगा और इस पर आपको पता चलेगा कि audience इस पर कैसा response दे रही है तो अगर आप यहां से देख सकते हूँ यह जितने keywords यहां पे हैं यह most popular keywords है यहां से इसका देख सकते हूँ high search or view यह ज़्यादा search यह keywords किया ज़्यादा है YouTube पे अगर यह सारे keywords आप य अपने description tag और title में यहां से लगा सकते हूँ and next method है आपको क्या करना है आपको title थोड़ा बड़ा रखना है क्योंकि starting में अगर आप बड़ा टाइल रखोगे तो उसमें बहुत सारे keywords आते हैं तो उसमें भी आपका chance होता है video rank होने का अगर आप बड़े keywords रखोगे तो उससे